जय हिंद साथियों, यूपी Police Radio Operator के एग्जामिनेशन समाप्त हो चुके हैं। आठ फरवरी तक इसके एग्ज़ाम हुए थे, जो कि सबसे लास्ट में असिस्टेंट ऑपरेटर का हुआ था। तो अभी बात करेंगे इसके answerkey के बारे में कि आखिर इसकी answerkey कब तक जारी होगी, क्योंकि देखिए answerkey जो आपको डाउनलोड करना होगा वो इसी वेबसाइट से डाउनलोड करना होगा। इसी कंपनी ने आपका रिटन एग्जामिनेशन कराया है, तो यहीं से जहां से आपने अपना city animation, exam date, exam city और एडमिट कार्ड डाउनलोड किया था, तो इसी वेबसाइट से आपको अपने answerkey भी डाउनलोड करनी होगी। तो अभी बात करेंगे answerkey कब तक जारी होगी, क्योंकि बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि एग्ज़ाम समाप्त होने के तीन दिन बाद नोटिफिकेशन में दिया गया है कि एग्ज़ाम समाप्त होने के तीन दिन बाद आपके answerkey आ जाएगी। तो आखिर कितना टाइम लग सकता है, कब तक answerkey आएगी, उसके बारे में बात करेंगे। और एक सेफ स्कोर क्या आपका हो सकता है असिस्टेंट ऑपरेटर का, उसके बारे में भी बात करेंगे। तो लास्ट तक वीडियो देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मिलेगी। जब भी answerkey इसकी आएगी सबसे पहले लेटेस्ट अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि कब तक इसकी answerkey जारी होगी। तो यहाँ पर देखिए ये वो नोटिस है जिसमें बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि तीन दिन के भीतर आपके answerkey जारी कर दी जाएगी। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले इस नोटिस में लिखा क्या गया है। देखिए इसमें लिखा गया है अभ्यर्थियों की रिस्पॉन्स शीट अर्थात उत्तर कुंजी के साथ संबंधित अभ्यर्थी हेतु बोर्ड की वेबसाइट पर तीन दिवस के लिए प्रदर्शित की जाएगी। अर्थात इसमें यह बताया गया है कि आपके answerkey जो वेबसाइट पर शो होगी वो केवल तीन दिन के लिए शो होगी, अर्थात केवल तीन दिन आपको टाइम मिलेगा अपने answerkey देखने के लिए, उस पर ऑब्जेक्शन लगाने के लिए। इसका अर्थ ये नहीं है कि एग्ज़ाम समाप्त होने के तीन दिन बाद आपके answerkey आएगी। इन्होंने ये नहीं कहा है कि एग्ज़ाम के तीन दिन बाद आपके answerkey आ जाएगी। इन्होंने ये कहा है कि तीन दिन तक आपके answerkey वेबसाइट पर शो करेगी, तीन दिन बाद answerkey हटा ली जाएगी, ऑब्जेक्शन करने का मौका नहीं मिलेगा। तो केवल इन तीन दिनों के भीतर ही आपको अपनी answerkey देखनी है और अगर आपको कोई डाउट लगता है तो उस पर ऑब्जेक्शन करना है। तो यहाँ पर यह नहीं बताया गया है कि तीन दिन के बाद आपके answerkey जारी होगी। अब यहाँ पर हम बात करते हैं आखिर answerkey कब तक जारी हो सकती है। देखिए आठ फरवरी को इसका एग्जाम समाप्त हुआ था। अभी देखिए यूपीएसआई पिछली भर्ती के बारे में बात करें तो उसका answerkey जो आया था वो दस दिन बाद आया था। तो इसमें मैक्सिमम टाइम के बारे में बात करें तो मैक्सिमम दस दिन का टाइम लग सकता है, किंतु ऐसा नहीं है कि मैक्सिमम दस दिन का ही लगेगा, उससे पहले भी आ सकता है, क्योंकि अब answerkey जो है वो जितने भी एग्ज़ाम हो रहे हैं सभी एग्ज़ाम के answerkey जल्द अब कंपनी दे देती है, क्योंकि answerkey बनाने में टाइम तो लगता नहीं, जो आपने रिस्पॉन्स शीट उसमें सबमिट किया था आंसर वही आपका शो करता है, तो answerkey आने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, किंतु मैक्सिमम दस दिन का भी टाइम लग सकता है। अगर answerkey तीन दिन के बाद नहीं आती तो आपको परेशान नहीं होना है, क्योंकि मैक्सिमम दस दिन का टाइम लग सकता है। अब देखिए बात करें answerkey कब तक आ सकती है। आठ तक एग्जाम आपका समाप्त हुआ था, तो आप ये कह सकते हैं कि लगभग पंद्रह के आसपास आपके answerkey देखने को मिल सकती है पंद्रह फरवरी तक। तो यही एक उम्मीद है, या फिर हो सकता है कि 18 फरवरी के बाद भी आपके answerkey आए। बाकी 15 के अप्रॉक्स जो है आपके answerkey देखने को मिल सकती है। तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह इसी डेट तक आपके answerkey आ सकती है। बाकी जब भी answerkey आ गई मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। और हमने आपको बता दिया वेबसाइट जो है वो उसी कंपनी की वेबसाइट से ही आपको डाउनलोड करना होता है। अब बात करते हैं एक सेफ स्कोर के बारे में कि सेफ स्कोर कितना हो सकता है। देखिए इसमें जो वैकेंसी है वो वैकेंसी कम थी, 1300 वैकेंसी कोई ज़्यादा वैकेंसी नहीं थी। असिस्टेंट ऑपरेटर के बारे में बात करें और लगभग 2 से 2.5 लाख लोगों ने एग्जाम दिया था। और अभी आप लोगों ने देखा होगा कि कितने पेपर में न्यूज़ आर्टिकल्स में आ रहे हैं कि इसमें जो है नकल हुई होंगे। तो यहाँ पर देखिए अभी तो बहुत सारे लोग पकड़े गए हैं। अब इसका अर्थ ये नहीं है कि इसमें नकल नहीं हुई है, जब पकड़े जा रहे हैं इसका अर्थ ये है कि इसमें नकल हो रही थी। अब कितने तो ऐसे होंगे जो कि पकड़े नहीं गए हैं। तो यहाँ पर कटाफ पर कोई ना कोई फ़र्क ये जरूर डालते हैं। अब देखिए एक सेफ स्कोर जो आपका हो सकता है, यहाँ पर जो उम्मीद है कि 320 प्लस ही इसका फाइनल सेफ स्कोर हो सकता है, बाकी इससे कम बहुत ही कम उम्मीद है। अब देखिए answerkey आने पर पता चलेगा कि किसके कितने सही हुए हैं, क्योंकि पेपर अच्छा लेवल का आया था किंतु वैकेंसी कम थी और नकल का यहाँ पर मामले सामने आए हैं, तो हो सकता है कट ऑफ में जो है वो उछाल देखने को मिले। तो ये एक सेफ स्कोर हो सकता है, बाकी आपके कितने हो सकते हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए जब answerkey आएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।